नमस्कार, ADRITI BIOLOGY CLASSES में आप सब लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में बायोलॉजी के 10 अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा और इसमें हम लोग पहले क्वेश्चंस को देखते हैं। Hormone of maternity is A oxytocin, prolactin, luteinizing hormone, progesterone. तो इसका आंसर होगा बी, प्रोलैक्टिन। प्रोलैक्टिन हार्मोन के बारे में हम लोग सबसे पहले थोड़ा-थोड़ा देख लेते हैं, जितने भी hormone oxytocin, prolactin, luteinizing, progesterone. तो सबसे पहले हम लोग प्रोलैक्टिन के बारे में देख लेते हैं। ये कहाँ से निकलता है? Anterior lobe of pituitary, anterior lobe of pituitary से निकलता है, पिट्यूटरी से निकलता है। और यह क्या करता है? Stimulate lactogenesis, stimulate lactogenesis, lactogenesis and growth of, growth and development of mammary gland. So it is called prolactin hormone. तो प्रोलैक्टिन हार्मोन का सिक्रीशन कहाँ से होता है? एंटीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी से होता है। और ये क्या करता है? Stimulate lactogenesis and growth and development of mammary gland during pregnancy. So it is called maternity hormone. अब ऑक्सीटोसिन के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। ये कहाँ से निकलता है? पोस्टीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी से निकलता है। पोस्टीरियर लोब ऑफ कहाँ से निकलता है? पोस्टीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी से निकलता है। Posterior lobe of pituitary, pituitary से निकलता। और ये क्या, इसको क्या कहते हैं? इसको birth hormone कहते हैं, इसको birth hormone कहते हैं। और इसका एक कार्य और है कि ejection of milk from mammary gland. Oxytocin क्या करता है? मेमरी ग्लैंड से मिल्क के इजेक्शन को स्टिमुलेट करता है। और इसमें पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पाई जाती है? ब्रेन में पाई जाती है। ब्रेन या स्कल में, जो स्कल होता है जिसके अंदर ब्रेन होता है, स्कल में स्फिनॉइड बोन के, स्फिनॉइड बोन, स्फिनॉइड बोन के सेला टर्सिका नामक गड्ढे में पाई जाती है। सेला टर्सिका नामक एक गड्ढा होता है उसमें ये स्थित होती है। और इसकी साइज क्या होती है? मटर के दाने के बराबर होती है। और ये, और इसको हम किस नाम से जानते हैं? मास्टर ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड को क्या कहते हैं? मास्टर ग्लैंड कहते हैं। अब प्रोजेस्ट्रॉन के बारे में देख लेते हैं। इसको क्या कहते हैं? इसको pregnancy hormone कहते हैं, pregnancy hormone.
कहते हैं कहाँ से निकलता है? ओवरी और प्लेसेंटा से, ओवरी और प्लेसेंटा से निकलता है, ओवरी और प्लेसेंटा से निकलता है। कौन हार्मोन? प्रोजेस्ट्रॉन, और इसको हम क्या कहते हैं? pregnancy hormone कहते हैं। तो इस प्रकार इसका आंसर क्या होगा? Hormone of maternity is B, prolactin. और यहाँ पे लुटिनाइजिंग हार्मोन, इसका क्या कार्य है कि जो ग्रेफियन फॉलिकल होती हैं उनके ग्रोथ को स्टिमुलेट करता। जो ग्रेफियन फॉलिकल होती हैं जिसमें ओवम होता है, एग होता है, उसको क्या करता है? उसके ग्रोथ को स्टिमुलेट करता। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, chromosome contains A DNA, RNA, histone and non histone protein, B DNA, RNA and histone only, C DNA and protein only, D protein only. तो इसका आंसर होगा A, DNA, RNA and RNA, histone and non histone protein. तो जो क्रोमोजोम होता है उसमें DNA, RNA, histone and non histone दोनों तरह की प्रोटीन्स पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टीनिया टेक्स फूड थ्रू। तो टीनिया को क्या कहते हैं? फीता क्रीम, फीता क्रीम। इसका इन्फेक्शन कैसे होता है मनुष्य में? सूअर के अधपके मांस को खाने से होता है। इसका इन्फेक्शन व्यक्ति में कैसे होता है? सूअर के अधपके मांस खाने से होता है। ये takes food through body wall, mouth, suckers, suckers and mouth. तो ये किससे भोजन ग्रहण करता है? बॉडी वॉल से। माउथ और सकर का क्या कार्य है? एंकरिंग। इसका कार्य क्या है? एंकरिंग। अब अग, अगला क्वेश्चन देखते हैं, only one occipital condyle is found in human, frog, rabbit and pigeon. तो इसका आंसर होगा आपका डी, पिजन में। ऑसिपिटल कंडाइल क्या होते हैं? नाब लाइक प्रोसेस होता है, नाब लाइक प्रोसेस यानी घुंडी जैसी संरचना होती है जो स्कल से निकली रहती है और कहाँ फिट रहती है? एटलस वर्टिब्रे में फिट रहती है, जिससे बर्ड जो होते हैं अपने हेड को 270 डिग्री तक रोटेट कर सकते हैं।
और ह्यूमन, फ्रॉग, रैबिट इन सब में क्या पाया जाता है? डाइकंडाइलिक स्कल पाया जाता है, डाइकंडाइलिक स्कल पाया जाता है। इसमें डाइकंडाइलिक स्कल पाया जाता है जिससे हम लोग अपने सिर को एक सीमित मात्रा में ही रोटेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, Australian lung fish is called Lepidosiren, Protopterus, Neocretodes. तो एक एक करके हम लोग पहले देख लेते हैं। लेपिडोजाइरन ये कहाँ पाई जाती है? साउथ अमेरिका में। कहाँ? साउथ अमेरिका में। साउथ अमेरिका में पाई जाती है। प्रोटोप्टेरस कहाँ पाई जाती है? अफ्रीकन कंटिनेंट में पाई जाती है, अफ्रीका में। और नियोक्रोटोडस कहाँ पाई जाती है? ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में कहाँ पाई जाती है? ब्रूनेट बे में, ब्रूनेट नामक ब्रूनेट बे में पाई जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा? नियोक्रेटोडस। और ये क्या है? नियोक्रेटोडस क्या सबसे बड़ी लार्जेस्ट लंग्स फिश है। और ये लंग्स फिश जो होती हैं इनका आर्डर भी अक्सर पूछा जाता है कि lungs fish belong to order, तो इनका आर्डर होता है, इनका आर्डर होता है डिप्नोई, डिप्नोई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, नियोक्रेटोडस। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, khaira disease of paddy is caused by deficiency of. तो इसका आंसर होगा बी। खैरा डिजीज किससे होता है? धान का खैरा रोग किससे होता है? जिंक की कमी से होता। और ये क्वेश्चन है बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवाल है जो कि किसी न किसी एग्जाम में हर वर्ष पूछा जाता। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, phytoalexins are formed in plant after A fungal infection. किससे होता है? फंगल इन्फेक्शन। और जो एनिमल सेल्स होती हैं, जो फंगल, जब पौधे में फंगल इन्फेक्शन होता है तो जो इन्फेक्टेड सेल्स होती हैं वो क्या पैदा करती हैं? फाइटोएलेक्सिन्स नामक एक केमिकल पैदा करती हैं जो फंगस के फर्दर ग्रोथ को प्रिवेंट करता है, रोकता है। और वायरल इन्फेक्शन, जब एनिमल सेल्स में क्या होता है, एनिमल सेल्स, एनिमल सेल्स में क्या निकलता है? इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन निकलता है। किससे निकलता है? जो वायरल इन्फेक्टेड सेल्स होती हैं उनसे इंटरफेरॉन निकलता है, जो फर्दर कोशिकाओं में इन्फेक्शन को, वायरल इन्फेक्शन को प्रिवेंट करता है। तो इस प्रकार इसका आंसर क्या होगा? Fungal infection. Phytoalexins are form in plant after fungal infection.
Next question, a pure culture containing only one species of micro organism is called axenic culture. सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लें कल्चर क्या होता है। कल्चर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रो कराने का एक तरीका होता है। इसको चाहे किसी ट्रे या पेट्री डिस्क में ले, एक विशेष प्रकार का फ़ूड दिया जा रखा जाता है और उसके ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रखा जाता है और उनको ग्रो कराया जाता है। जब केवल एक ही स्पीसीज को एक बार में ग्रो कराया जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं, ऑक्जेनिक कल्चर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, the lightest commercial wood is obtained from Quercus suber, Acroma lagopus, Guaiacum officinale, Diospyros ebenum. तो lightest commercial wood किससे ऑब्टेन होती है? बी एक्रोमा लैगोपस। इसको हम लोग कहते हैं बालसा ट्री, बालसा ट्री। और अब इसके बारे में थोड़ा सा देख लें। क्वेरकस सुबर, इसको कहते हैं cork oak, cork oak tree. जितने भी कार्क के पदार्थ होते हैं, चाहे किसी बाटल में कार्क का ढक्कन लगा, वो सब किससे प्राप्त किए जाते हैं? क्वेरकस सुबर। जो कार्क की बाल आती है उसके अंदर भी इसी की लकड़ी रखी जाती है, उसको गोल करके, इसके कार्क ओक के लकड़ी को गोल करके उसके ऊपर फिर प्लास्टिक चढ़ाई जाती है। गुआइकम ऑफिसिनेल, इसको हम लोग कहते हैं लिग्नम वाइटी, लिग्नम वाइटी। और डायोस्पोरम एबेनम, इसको कहते हैं इबोनी ट्री, इबोनी ट्री। इससे ब्लैक वुड प्राप्त होती है, ब्लैक वुड प्राप्त होती है, एकदम काली लकड़ी इससे प्राप्त होती है। तो इसका आंसर क्या होगा? Lightest commercial wood is obtained from Acroma lagopus. Next question, the earth summit was held at. तो earth summit कहाँ हुई थी? रियो डी जेनेरियो। कहाँ पर, किस देश में है? ब्राजील में। कब हुई थी? जून 1992 में। तो earth summit was held at Rio de Janeiro, Brazil in June 1992। अब इसमें अगर आप लोग अपने मन से छः क्वेश्चन हमारे आंसर बताने से पहले आप लोग अगर छः क्वेश्चन किए हैं तो आपकी परफॉर्मेंस अच्छी है, और छः से आठ की हैं तो एक्सीलेंट है, और अगर आठ प्लस आप लोग कर रहे हैं तो समझिए कि आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है। एक बार फिर मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि अगर आप लोग नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे प्रतिदिन आपको इसी तरह की इम्पॉर्टेंट वीडियोस प्राप्त हो सके। धन्यवाद।